इधर महंगाई को काबू करने के लिए सरकार की तरफ से गुरुवार को कई बड़े फैसले लिए गए। दलहन की महंगाई को काबू करने के लिए सरकार ने मटर आयात पर बेसिक कस्टम ड्यूटी के साथ एग्रीकल्चर तथा इंफ्रास्ट्रक्चर सेस को 31 मार्च तक हटा दिया है। इसके बाद प्याज की महंगाई को रोकने के लिए प्याज निर्यात पर प्रतिबंध लगाने का फैसला हुआ और चीनी की महंगाई को रोकने के लिए गुरुवार को ही सरकार ने गन्ने के रस से इथनॉल के उत्पादन पर रोक लगाने की घोषणा कर दी थी। सर, ये एक ऐसा सवाल है जिसको लेकर के तमाम इंडस्ट्रीज़ के आज मैं इंटरव्यू सुन रहा था, सब लोग परेशान हैं, सारे चीनी शेयरों की जो है शेयर बुरी तरह पिटे हैं दो दिन के अंदर। क्या वजह रखती है आपको, क्यों इस तरह का फैसला लिया गया?
ये बड़ा चौंकाने वाला फैसला था। चीनी उद्योग के लिए तो का, काफ़ी बड़ा झटका था और सरकार की अपनी योजनाओं के लिहाज से भी बिल्कुल पीछे चल चल देने जैसी स्थिति थी। ऐसा क्यों हुआ? उसकी वजह महंगाई है। चीनी स्टॉक्स पर इसका असर पड़ा, हमने देखा बाजार में चीनी कंपनियां वैसे भी दबाव में थी। सरकार ने फैसला जो किया वो आमतौर पर अप्रत्याशित था। सरकार ने आज ये फैसला किया कि चीनी कंपनियां गन्ने के रस से यानी गन्ने के जूस से जो इथेनॉल बनाती हैं उसका इस्तेमाल वो इथेनॉल बनाने में नहीं करेंगी। आपको पता है कि इथेनॉल का इस्तेमाल पेट्रोल डीजल में मिलाने के लिए किया जाता है और कहा जाता है, तथाकथित रूप से कहा जा रहा था, कहा जाता है कि इससे भारत का के ऑयल इंपोर्ट में कमी होती है। हालांकि ऑयल इंपोर्ट बिल में कोई कमी नहीं दिखाई दी, लेकिन आ, तेल कंपनियां चीनी मिलों से एथेनॉल खरीदती हैं और उसकी ब्लेंडिंग करती हैं। अगले साल यानी 2024 तक 15 परसेंट की एथेनॉल ब्लेंडिंग का लक्ष्य भी रखा गया था। इस लक्ष्य से हम पीछे हैं। इस बीच में सरकार ने अचानक ये फैसला लिया और चीनी कंपनियों से कह दिया है कि वे गन्ने के रस से एथेनॉल नहीं बनाएंगी। चीनी कंपनियां गन्ने के रस से जितना एथेनॉल बनाती हैं विपुल जी, उससे उससे करीब 40 लाख टन चीनी बनाई जा सकती है, है जितना गन्ने का, का रस एथेनॉल में जाता है। मतलब समझना ये कि चीनी की कीमतों में तेज बढ़ोतरी सरकार को परेशान कर रही है। चुनाव सामने है, ग्रोथ है, लेकिन महंगाई तो महंगाई है और वो दिख रही है। तो इथेनॉल से बनने वाली, गन्ने के रस से बनने वाले इथेनॉल पर रोक के बाद एक किस्म से सरकार ने परोक्ष रूप से बाजार को यह संकेत दिया है कि चीनी की कमी नहीं होगी, क्योंकि ये जो इथेनॉल में डाइवर्ट होने वाला जूस था अगर चीनी के उत्पादन में जाने लगेगा तो चीनी का उत्पादन अपने आप बढ़ेगा और बाजार में चीनी की कीमतों में कमी होने की संभावना बनती दिखाई देगी। इस समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी चीनी की कमी है, दुनिया में भी चीनी के उत्पादन में कमी आई है, इसलिए शुगर की कीमतें पूरी दुनिया में बढ़ी हुई हैं। और भारत में शुगर की कीमतें रोकने का यही एक तरीका था कि सरकार को इथेनॉल ब्लेंडिंग को सीमित करना पड़े और इससे भारत की एथेनॉल की पूरी योजनाएं थोड़ा लड़खड़ा जाएंगी, इस पर उसका असर पड़ेगा। हालांकि इसके तत्काल बाद जो दूसरा मंत्रालय इसमें जुड़ा हुआ है, पेट्रोलियम मंत्रालय, उसकी तरफ से कहा गया कि नहीं, यह तात्कालिक तौर पर लिया गया फैसला है, इमीडिएटली है, ये लंबे समय में इसका असर नहीं होगा। सरकार अपने 15 परसेंट के लक्ष्य पर, 15 परसेंट के एथेनॉल ब्लेंडिंग के लक्ष्य पर कायम है।
आप एक दो महत्वपूर्ण सवाल हैं। एक तो ये कि क्या वाकई में आपको लगता है इससे कीमतें घटेंगी, और दूसरा महत्वपूर्ण सवाल जो है क्या उद्योगों के लिए कितना बड़ा झटका है, क्योंकि आज कुछ लोग कह रहे थे कि ये तो एक तरीके से हमारे पैर पे कुल्हाड़ी मार दी गई है और बहुत बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। सरकार हमसे बात करती तो हम कोशिश करते कि चीनी उत्पादन भी बढ़े और हमारा जो एथेनॉल से कमाई हो रही है वो भी आती रहे। कितना बड़ा झटका है?
उद्योग के लिए एक बहुत बड़ा शौक है। उसकी वजह ये महंगाई घटेगी कि नहीं देखने की बात होगी, क्योंकि सेंटिमेंटली तो सरकार ने बाजार को संकेत देने की कोशिश की है कि जब इतना इतने गन्ने का रस इथेनॉल बनाने में नहीं जाएगा तो स्वाभाविक सी बात है कि वो चीनी बनाने में जाएगा, तो चीनी की आपूर्ति बेहतर होगी। बाजार में सेंटिमेंट महंगाई का टूटेगा कि नहीं टूटेगा इस फैसले से ये समझने में हमें, देखने में हमें थोड़ा समय लगेगा। एक महीने के भीतर बाजार में चीनी की कीमतों पर उससे हमें पता चलेगा, जिस पर हमारी नज़र रहेगी। पर उद्योग के लिए वास्तव में बड़ा झटका था विपुल जी, और उद्योगों की शिकायत जायज थी, बल्कि कुछ उद्योगों के प्रतिनिधिमंडल सरकार से मिलने भी पहुंचे, क्योंकि एथेनॉल की एथेनॉल प्रोडक्शन चीनी उद्योगों उद्योग की आदत बना दिया गया था। इसके लिए उन्होंने बड़ा कैपेक्स किया था, बड़ा पूंजी निवेश किया था, उसकी क्षमताएं तैयार की थी। एथेनॉल उनके लिए एक किस्म का कैश प्रोडक्ट था, उसको तत्काल बनाते थे और तेल कंपनियों को बेच देते थे, तेल कंपनियां उससे खरीद कर उनको भुगतान कर देती थी। तो चीनी अर्थव्यवस्था में, चीनी मिलों की अपनी अर्थव्यवस्था में चीनी तो देर से से पैसा लाने वाला प्रोडक्ट है। चीनी बनाई, फिर उसको बेचा, उसके बाद कोटे के तमाम इश्यूज, रिलीज के इश्यूज, एथेनॉल ऐसा प्रोडक्ट था जो तत्काल बिकता था। तो चीनी कंपनियों की बैलेंस शीट में एथेनॉल का एक बड़ा हिस्सा था और अचानक इस रोक से चीनी कंपनियों के की बैलेंस शीट, उनके निवेश, उस पर तो असर पड़ेगा ही। और वो स्वाभाविक सी बात थी, उद्योग की शिकायत भी इस मामले में जायज थी और शेयर बाजार की प्रतिक्रिया भी चीनी स्टॉक्स पर बिल्कुल स्वाभाविक थी, क्योंकि जो एक मेजर प्रॉफिट मेकिंग प्रोडक्ट है जो कि चीनी कंपनियां बना रही हैं, उस पर अचानक कानूनी रूप से रोक लग जाए तो उसका उसका असर होता है। और यही वो अनिश्चितता है पॉलिसी की, यही वो पॉलिसी की अनसर्टेनिटी है जो भारतीय उद्योगों को हमेशा परेशान करती रहती है कि आ, एक छः महीने पहले सरकार एथेनॉल को का प्रोत्साहन दे रही है कि एथेनॉल का और ज़्यादा ब्लेंडिंग की जाए जिससे भारत में ऑयल का इंपोर्ट कम हो सके, और छः ही महीने बाद उसी पर रोक लगा दी जाती है।